Hello friends, welcome to Chandroul's kitchen. मैं हूं आपकी होस्ट संध्या और आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूं तिल की बर्फ़ी की recipe, जिसमें हमें ना खोए की ज़रूरत है और ना घी की। तो देखते हैं ये recipe कैसे बन करके तैयार होती है। तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले एक पैन लेंगे और उसमें हम ऐड करेंगे एक मुट्ठी मूंगफली के दाने और इन्हें हमें तब तक भूनना है जब तक कि ये अच्छे से पक ना जाए और इसका छिलका अलग हो ना जाए। ये देखिए छिलके ही इसके अलग होने स्टार्ट हो गए हैं। अब इसे हम निकाल लेते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। उसके बाद में एक कटोरी सफ़ेद तिल लेंगे और इसे भी पैन में हमें भूनना है। हमें इसे तब तक भूनना है जब तक कि ये वाइट से गोल्डन ना हो जाए, ताकि जो तिल का फ्लेवर है वो अच्छे से आए जब हम बर्फ़ी बनाएंगे। तो इसे हम अच्छे से भून लेते हैं। तो ये देखिए तिल हमारे ऐसे गोल्डन दिखने लगे हैं। अब तिल को भी ठंडा हो जाने देंगे, अलग निकाल के रख देंगे। और ये जो मूंगफली है ये ठंडी हो चुकी है, इसे ऐसे हम मसल करके इसका छिलका अलग कर लेंगे। तो ये छिलका हमने मूंगफली का अलग कर लिया है। उसके बाद में जो मूंगफली है इसे हमें ग्राइंड कर लेना है अच्छे से। तो ये देखिए इस तरह से इसका पाउडर बन करके तैयार हो गया है। अब उसके बाद ये जो तिल हमने ठंडे होने के लिए रखे थे ये भी हमें क्रश कर लेने हैं और इसका भी हमें पाउडर बना करके तैयार करना है। तो इसका भी क्रश करने के बाद इस तरह से पाउडर बन करके रेडी हो गया है। उसके बाद ये दोनों पाउडर को हम एक साथ मिला लेंगे। अब इसके बाद एक कटोरी हम लेंगे चीनी और चीनी का हमें बना करके तैयार करनी है चाशनी। तो एक कटोरी चीनी हमने ली हुई है, तो ये मोटे दाने की चीनी है और इसमें एक चौथाई कप पानी ऐड करेंगे, क्योंकि मोटे दाने की चीनी है तो थोड़ा सा इसे पिघलने में भी, भी समय लगता है। तो चीनी अगर आपकी महीन है तो थोड़ा कम पानी लीजिए ताकि जल्दी से वो पिघल जाएगी। और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक इसमें एक तार की चाशनी ना बनने लग जाए। एक तार की चाशनी तक इसे हम पकाएंगे। तो जब ये पक जाए थोड़ा तो हम इसे चेक कर लेंगे, बीच-बीच में इसे चेक करते रहेंगे क्योंकि ज़्यादा ये नहीं पकी होनी चाहिए। देखिए एक तार की चाशनी बनना स्टार्ट हो गई है और जब हाथ में लेंगे तो थोड़ा ठंडा होने के बाद तार आती है, ऐसा नहीं कि तुरंत चिपकना शुरू हो जाती है, तो थोड़ा सा टाइम दें। उसके बाद हम इसमें जो पाउडर हमने लिया था मिक्स करके वो हम इसमें ऐड कर देंगे।
और उसके बाद में ऐड करेंगे हम थोड़े से इलायची दाने क्रश करके, ये फ्लेवर अच्छा बढ़ा देते हैं इसका, तो थोड़े से हम ऐड कर देंगे इलायची। तो देखिए कुछ खोए जैसा दिख रहा है। और उसके बाद में ये कद्दूकस किया हुआ नारियल है, सूखा नारियल है, दो टेबल स्पून। इससे और अच्छा इसका फ्लेवर आ जाता है, वो हम इसमें ऐड करके इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए इकट्ठा होने लगा है पूरा जो मिक्सचर है, इसका मतलब ये जो हमने प्रिपेयर किया था ये एकदम रेडी हो चुका है। अब इसे एक प्लेट में जमाने के लिए नीचे थोड़ा सा हम नारियल छिड़क देंगे, जिससे ये आसानी से निकल आए। इसमें घी की, तेल की किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। और ये जो मिक्सचर है ये इसमें हम डाल देंगे और इसे अब धीरे-धीरे करके ऐसे हम फैला देंगे। तो जैसे ये ठंडी होती जाएगी वैसे वैसे ये सेट होती चली जाएगी। अगर आप इसे बहुत दिन तक रखना चाहते हैं तो थोड़ा सा मिक्सचर को ड्राई कर लें, और जल्दी अगर इसे खा कर के फिनिश करना चाहते हैं तो इसे थोड़ा मिक्सचर इसका सॉफ्ट रहने दें, जिससे कि ये सॉफ्ट लगेगी। सेट करने के बाद ऊपर से थोड़ा सा नारियल और डाल देंगे और इसे ऐसे चम्मच से हम सेट कर देंगे। तो थोड़ी गर्म रहेगी तो जल्दी जल्दी सेट करेंगे तो अच्छा रहेगा। और हल्का सा इसमें हम डाल देंगे केसर। अब ये ऑप्शनल है, मुझे अच्छा लगता है देखने में भी बर्फ़ी अच्छी लगती है। अगर है तो आप डाल दीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं, कुछ और ड्राई फ्रूट भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं चाहे तो। फिर जब ये थोड़ी गर्म रहेगी तभी इसमें हम पीसेस में कट लगा देंगे ताकि ये आसानी हो जाए। थोड़ा सा ठंडा होकर जब हम निकालेंगे तो आसानी से जो पीसेस हैं वो बाहर निकल जाएंगे। तो इस तरह से हम कट लगा देंगे। जिस हिसाब से आपका मिक्सचर है, आप छोटी बड़ी जैसी भी साइज़ रखना चाहती हैं वैसे रखिए। उसके बाद देखिए ये ठंडी हो चुकी है, पाँच से दस मिनट में ठंडी हो जाती है। अब इसके बाद में हल्का सा देखिए चाकू मैंने नीचे लगाया और ये निकल आई। आपने देखा इसमें मैंने तेल, घी कुछ भी नहीं यूज़ किया और बर्फ़ी कितनी परफेक्ट बन करके तैयार हुई है। खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगी। आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ये recipe कितनी आसान और कितनी अच्छी लगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ। Thanks for watching, bye.